नमोस्तु महाराजी, स्वयम के जो कर्म वो निश्चित फल देते हैं, तो महाराजी मानो जानता है कि मैंने जो किया है उसका फल में को निश्चित मिलेगा, पर महाराजी हम ऐसा क्या करें कि जिससे हमारे कर्मों का बंद कम हो? दिखे, एक विक्ती है, जैसे आप से ही पूछता हूँ, आपको अगर कोई अपराफ करने के लिए कहेगा तो आप अपराफ करने को तयार हो जाओगे क्या? ने होंगें क्यों? कोई कि माराजी कर्म का बंद होगा। करम तो नहीं दिख रहा है, अपराद करने के लिए आप इसलिए उत्सुक नहीं होगे आपराद करूँगा तो जेल जाउँगा, कोई भी शब्ध मनुश अपराद नहीं करना चाहता है, खास कर संगीन अपराद तो करेगा ही नहीं, क्योंकि उससे पता है, जितना संगीन कदमा होगा और उतना ही अधिक डंड होगा मुझे अपमानित होना पड़ेगा मेरी प्रतिष्ठा धुमिल होगी मेरी छवी खराब होगी और मुझे और मेरे परिवार को विपत्तियों का सामना करना पड़ेगा आपको अपराद से डर है क्योंकि अपराद का अंजाम आपके शामने है इसलिए कोई कहे भी दबाव भी आए प्रिलोभन भी आए तो सामान मनुश अपराद नहीं करता क्योंकि अपराद का डर है इसी तरह जिस दिन कर्म का डर होने लगेगा कि ऐसा कर्म करने का ये फल मिलता है इसका फल मुझे भूगनाई पड़ेगा ये मनमस्तिसक में अंकित हो जाएगा आप से कभी कुकर्म नहीं होंगे हमारे साथ ये तो है हम ये गुन-गुना देते हैं पंक्तियां की सोयम की ये जो कर्म सुबासु निश्चित वे फल देते सबको लेकिन ये कहते हैं पर सोचते हैं अभी थोड़ी मिल रहा है अभी तो जब मिलेगा तब देखेंगे तब तक दून खपा लेंगे ये जो प्रक्रिया ये हमारे बिश्वास की कमजोरी है इसे प्रिगार बनाएए अपने बिश्वास को मजबूत बनाएए ताकि हमारे वेरागी की अनुभूती हो और हम अपने जीवन को आगे बढ़ा सके